आज मैं आपके लिए एक बहुत इच्छी और स्पेशल सी रेसिपी लेके हाजिर हुई हूई हूँ बेसिकली इट्स फेवरेट किड्स रेसिपी स्पेशली फॉर इस रेसिपी फॉर किड्स ठीक है आपने इसको जुरू ट्राय करना है बहुत इजी है बहुत यमी बनती है बिल्कुल जो है थोड़ा सा टाइम लगेगा आपका और आप एजी ली जो है रेसिपी को रेडी कर पाओगे ठीक है आपने एक बाउल ले लेना है आज मैं आपको बेसिकली जो है आलू और चिकन के कटलर्ट सिखा रही हूँ ठीक है जो है फ्राइ करके स्टिक्स में लगा के इस थाना से आप डिफेर्ट वरियेशन कर सकते है इस आल इस अप टो यू बट बेसिकली इस बेसिक रेसिपी आपने इसको जूरू ट्राय करना है आपने ले लेना एक बाउल ठीक है बाउल में जाएंगे चार मैश्ड पोटैटो ठीक है चार मैश्ड पोटैटो चले गए वन और हाफ कप बॉइल एंड ग्रेडिट चिकन जाएगा ठीक है यह देखिए चिकन को जो आपने अच्छे से बॉइल करके चोपर में जारा सा आपने इसको चोपर कर लेना है बिल्कुल जबरदस्त किसम का रेडी हो जाएगा ठ मिर्ची के साथ तीन हरी मिर्चे और क्वाटर गड़ी हरे दनिये की चॉप्ड यह ले लेना है आपने यह जला हूँ अगर आप चाहिए तो आप इसमें प्यास भी आइड कर सकते हो चॉप्ड करके बट प्यास उसके साथ क्या होगा कि यह थोड़ा पानी छोड़ना शुर लुण में इस प्यास में नहीं अड़ करी इसके साथ इसमें जायगा भ्लैक पेपर तीक है, स्पाइसे जोए आपने चॉवर्ण यूज करने है प्यान की मैश का बताओंगी इसके साथ गरम शाल आईगा ईसिकेसा इसमें जाये गा रिऩार पाउड़ है इसके साथ तो में यह पाउडर आपने यूज करना है क्रेश्टी यूज नहीं करना उसके साथ फ्लेवर इतना अच्छा नहीं आता तो आपने इसी को यूज करना है आप लोग अच्छे से समझ चुके हो पहले बॉइल इसमें आलो अड़ की है फिर इसमें उबली हुई चिकन आपने बॉइल करके इसको अच्छे से चॉपर में कर लेना बिल्कुल ग्रेडिट हो जाए इसी के साथ इसमें जाएगी हरी मिर्चे चॉप्ड हरा दनिया चॉप् इसमें क्या था जास गरम साला ब्लैक पर सॉल्ट और रडचिली पाउडर ताइट सेट अब इनको मैंसे से मिक्स करते हो ठीक है फिर इसकी जो है शेप में आपको बनाना सिखाऊंगी आप अगर चाहें तो आप इसको जो है आजा कबाब बना सकते हो चाहो तो आप इसको इसको डेल कर सकते हो यह जो है डिफर्ट वेरियेशन जैंबट बेसी कली इस तब इसी क्रेशिपी ठीक है अब इसकी जो है इसको मैं अच्छे से मिक्स करते हूं फिर मैं आपको दिखाते हूं इसकी लुक नौ विवर्स यू कैन सी ठीक है इसको जो मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है अब इसकी जो है शेप मैं दोंगी और फिर जो है इसको अंडा लगाके फिर ब्रेट क्रम्ज लगाके इसको जो है फ्रीज कर लोंगे ठीक है आप इसको जो डिफर्ट शेप्स दे सकते हो इट अब आपको इसकी शेप देना सिखाओंगी ठीक है आपने क्या करना है आपने जो है जैम का एक अधर टकन Karena यह देख देख सकते हैं ठीक है किसी भी company का जैम का टकन जो अगर जैली ऊगईरा इस तरह से जो आपने इसको शौपर के अंदर दबा लोना है ठीक है यह देखिए शौपर के अंदर दे ले ना यह देखिए शौपर के अंदर देखे टिक है इसके उपर जो है मिक्स्चर रखके यह जो है मेरी मेट बहुत मुश्किल से डून के लाई है यह देखिए इस तरह से जो है इसमें दबा के ठीक है सारे का सारा मिक्स्चर इसके साथ क्या होगा के शेप बहुत अच्छी आएगी बिल्कुल जो है सारी के सारे कटलर्ट्स या शामिया जो भी आप इसको करना चाहरे हो बिल्कुल एक की शेप बनेगी ठीक है कोई छोटा बड़ा नहीं बनेगा कोई टेडा मेड़ा नहीं बनेगा इस a very good tip अगर आप से यह कैरी नहीं हो रहा तो आपने क्या करना है शौफर जो है very easy, very quick, and very authentic. आपकी ज़र सारी की सारी shapes एक जैसी बनेंगी, ठीक है? इसी के साथ अब इसको ज़र बना के मैं रखतूंगी, अगर आप चाहें, तो इसी तरह से सारी की सारी शामिया बना के आप इसको रख सकते हो, बट अगर आप चाहो तो इसके ओपर अंडा और ब्रेड क्रम लगा के फिर भी इसको जो है टाइट करके फिर इसको आप एयर टाइट बॉक्स में डाल सकते हो ठीक है अब इसको जो है जब भी आपने एक बात आपने अच्छे से जान लेनी है जब भी आपने कोई चीज फ्र माने में बिल्कुल भी फुष्किल नहीं होगी वह बहुत एजीली जो है आप उसको उठा पाओगे कोई आपको छुरी का सहारा कोई आपको कांटे का सहारा नहीं लेना पड़ेगा ठीक है इस वरीजी टिप अब आपने क्या करना है अगर को अंडा और ब्रेड क्रम लगा आपको रखके दिखा देती हूं ठीक है ट्रे में जो है शॉपर रखके फिल आपने यह सारा प्रोसेस करना है इसके साथ क्या होगा कि आपकी जो है शामी आपको उठाने में बहुत ही इजी गर्वीनियन ट्रेगा ठीक है शामी पकड़ी सबसे पहले अंडे में डिप की ठ अंडे में डिप करने के बाद इसको जो है ब्रेड क्रम लगाने इस तरह से अगर आप शामी की शेप दो होगे तो आपकी जो है शामिया बिलकुल एक जैसे बनेंगी कोई छोटी बड़ी नहीं होगी यह लगा रही हूं अपने ब्रेड क्रम इसके उपर टिक है वेरी इज रेसिपी चंद एक इंग्रीडियंट्स है इस तरह से जो है शॉपर के ऊपर शामी को रख लिए ताट सेट वेरी इजी मैथड वेरी कुईक मैथड आपने इसको फोलो करना है इसी तरह से जो मैं सारी की सारी बना के रखती हूं अगर तो आपको पसंद है अंडा और वन मंद के लिए आप इसको रख सकते हो नौटा बिक डील अगे रमजान भी है रमजान स्पेशल रसी भी है आपने इसको जूरू टाय करना है तो जब भी आपको चाहिए हो आप इसको निकाले कोई आपने यह नहीं है कि पहले डीफ्रोस्ट करना है नौ नौट अट आट इसको बिक डिल आपने क्या करना है एक दो नंबर ओवन में लगा देना है उसके साथ क्या होगा कुछ लोग पिल्कुल हरकी आंच पर रख देते हैं शामीयां बनाने के लिए और 15-15 मिनट वह शामी पक्ती रहती है वह बाएं तो कलर आ जाता है लेकिन अंदर से वह इसको उतार के जस्ट जो बाद में इसको आपने ओवन में नमपर लगाना है ठीक है ओवन में आपने इसको गरम कर लेना एक से दो नमपर तैट सिट इस वड़ी इन ना ठीक है अब यह मैं सारी की सारी शेप देती हूं फिर आपको दिखाती हूं अब इसको जो है मैं फ्रीज करूंगी जब यह टाइट हो जाएंगी तो इनको जो है यह टाइट बोक्स में आप बन मंत के लिए फ्रीज कर सकते हूं ठीक है अब इसको जो है मैं फ्रीज करूंगी ठीक है यह देखे भी वर्स अब जो है मैं शामी आपको फ्राय करके दिखाती हूं ठीक है इसको जो जोजाए लेटी से ओपने घरम करके दो डल्दी से इसको अधर देलेना रिटक है और इसको जल्दी से इसके उपर कलर आजाएगा, ठीक है, ओल को अच्छे से गरम करके आपके दोनों साइडों पर कलर दे लेना, दर्मियान में से सारी चीजें अच्छे से कूक है, अब जो अच्छे इसको हम दो मिनट के लिए ओवन में लगाएंगे, and that's it. अब इसके साथ अंडे बली इसको अपने किस तरह से फ्राइग करनी है, जिसको अच्छे से बताती हूँ, अब यह दोनों साइडों से फो गई होगी, इसमें अभी थोली करता है, दूश्री कलर, बिल्कुल हाइग फ्लेम पर एक मिनट में आपने दोनों करफ कलर दे लेना है और फिर ओवन में अल्मोस्ट दो मिनट के लिए लगा देना, उसके साथ क्या होगा, आपकी शामी नहीं टूटे की उठाते हुए, और अच्छे से अंदर से भी प्री हीट हो जाएगी, ठीक है, इस तरह से आपने इसको फ्राइ कर लेना है, बहुत अच्छी रेसिपी है, आप इसको जाए डिफरंट शेप्स दे के इसको आप फ्रीज कर सकते हो, रमजान के लिए बहुत ही बहुत रेसिपी है, यह देखे है, हो गया है, अब मैं इसको निकालती हूँ और आपको जो है दूसरे वाली कोटिंग करके बताते हूँ, यह देखे वीवर्स, अब जो ह आपके इसको जो है अच्छे से गराँ, को गरम करके आपने पहल जैसे अपने आपको बताया, एक मिनिट शेट नेरए यह दोनो तरफ छो है अपने आपने लगान इसतर्वी खाळ है, एक मिनिट के अंदर यह जो दूनो तरफ तरफ भबचाए कि अजिए रदा को फलकाए बिल्कुल हाई फ्लेम पे टॉंग की मदद से आपने इसकी साइड चेंज करनी है इस तरह से आपने बना लेनी है ठीक है और सर्फ करनी है इसको आप डिफरंट शेप्स आप दे सकते हैं अभी थोड़ा सा कलर रहता है आपने यह काम नहीं करना कि एक तरफ से थोड़ा सा कलर आया और आपने इसको अटार में कर दिया है नौ आपने बिल्कुल भी इस तरह से नहीं करना एक तरफ जब कंप्लीट कलर आजए फिर आपने इसको अटार में करना है उसकी वज़ा से जो यह शामी डेली नहीं होगी तूटेगी नहीं यह दिखिए एक तरफ से जो कलर आ चुका है अब इसको जो है मैं अच्छे से जो है फ्लैटर में सर्फ करूंगी ठीक है यह दिखिए जबरदस्त मैंने आपको तीनो तीनो दोनो तरह की जो है फ्राइ करना से खा दी है एक मिनट आपने लगा रहा है अभी थोड़ा सा कलर है समीबेशी किल्कुल भाई फ्लैम पर यह कामाद में करना है पर बेरी केरफुल तो उनकी मदद से आपने लगान है ठीक है यह राफ फ्लैम ओव कर दिया है अब इसकी जो है पाइनल लुक में आपको दिखाते हूं यह देखें वीवर्ड्स यह जो है तीन ब्रेट क्रम्स वली यह तीन एक्स वली ठीक है अब आप जो है इसकी लुक अच्छे से देख सकते हो आपने इसको ज़रूर ट्राय करना है कार्णली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें कमेंट करें अल्ला हाफिज